Hello friend, मैं हूं मृण्मय, the dark talks के एक और एपिसोड में आप सबका स्वागत है। आज की कहानी फिर से America की है। America की जो Ohio स्टेट है, वहाँ की जो रूरल एरियाज है या फिर गांव वगैरह जो है, वो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत और शांत होती है। यहाँ पर violent crimes लोगों ने कभी देखा भी नहीं था, लेकिन ये बदल जाता है फर्स्ट अप्रैल 1989 को, जब एक शिकारी जानवरों का शिकार करना छोड़कर इंसानों का शिकार करने लग जाता है। ये कहानी बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है दोस्तों, और मैं उम्मीद करता हूँ ये कहानी आप लोग अंत तक देखेंगे। कहानी शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि ऐसी क्राइम और हॉरर से भरी कहानियाँ हमारे चैनल में आपको देखने को मिलती रहेगी। Thank you so much. ये बात है फर्स्ट अप्रैल 1989 की। Ohio के तस्करावास काउंटी में एक आदमी जिसका नाम था डोनाल्ड वेलिंग एक सुनसान विलेज रोड में जॉगिंग करता रहता है कि तभी पीछे से एक रेड गाड़ी आती है, उसके पास रुकती है और इससे पहले कि डोनाल्ड कुछ सोच पाए, उस गाड़ी का ड्राइवर सीधे डोनाल्ड पर गोली चला देता है और वहां से वो भाग जाता है। गोली इतने पास से चलाई गई थी कि डोनाल्ड वेलिंग की वहीं पे मौत हो जाती है। अब ये हत्याकांड ऐसे सुनसान जगह पे हुआ था जहाँ पे कोई भी विटनेस नहीं था और पूरी छानबीन करने के बाद भी पुलिस को ना कोई सबूत मिले, ना कोई मोटिव मिला कि इसकी हत्या क्यों हुई। इस शूटिंग के ठीक 19 महीने बाद यानी कि 10 नवंबर 1990 को एक दूसरे जगह पर जेमी पैक्सटन नाम का एक लड़का अपने फार्म में काम कर रहा था कि तभी दूर पर वही सेम रेड कलर की गाड़ी रुकती है। उसका ड्राइवर एक स्नाइपर राइफल निकालता है और जेमी के ऊपर निशाना लगाकर उसको शूट कर देता है। जेमी की भी उसी वक्त उसी जगह पे मौत हो जाती है और इस बार भी पुलिस को ना कोई सबूत मिलते हैं, ना विटनेस और क्लूज। जेमी के मर्डर पर पुलिस ने काफी छानबीन की, जेमी के सभी दोस्तों और रिश्तेदारों से बातचीत की, लेकिन उसकी हत्या का कोई भी मोटिव उनको नहीं मिला। जेमी इतना अच्छा लड़का था और अपने कम्युनिटी में बहुत ज़्यादा पॉपुलर भी था, उसका कोई भी एक दुश्मन ही नहीं था। और जब पुलिस को कोई मोटिव नहीं मिलता, कोई भी क्लू नहीं मिलता, तो जिसने ये किया है खूनी को पकड़ना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। अब इस शूटिंग के ठीक 18 दिन बाद ही 28 नवंबर 1990 को फिर एक और शूटिंग होता है और एक और लड़के की जान जाती है। ये शूटिंग भी एकदम सेम स्टाइल में हुआ था। किलर बहुत ही ज़्यादा चालाक था और वो ये सब क्राइम अलग-अलग जगह पे अलग-अलग काउंटीज में कर रहा था ताकि पुलिस इन्वेस्टिगेशन में बहुत टाइम वेस्ट हो जाए। अब इस थर्ड मर्डर के बाद जो किलर है वो एक लोकल न्यूज़पेपर को एक चिट्ठी लिखता है, जो कि एक टाइपराइटर से लिखी हुई चिट्ठी था। इस चिट्ठी में वो जेमी पैक्सटन के मर्डर के बारे में एकदम डिटेल में लिखता है, जो सेकेंड विक्टिम था। इस चिट्ठी में जो लिखा है दोस्तों, वो अभी मैं पढ़ के आपको बताता हूँ। I am the murderer of Jamie Paxton. Jamie was a complete stranger to me and I had no personal animosity towards the young man. I never even saw him previously in my life. He was killed because I have an irresistible compulsion to shoot people and this obsession has taken over my life.
I knew when I left my house that day that someone will die at my hands. Although I am an average looking guy with a wife and kid, but sometimes I turn into a merciless killer with no conscience. अब इसका मतलब यही है दोस्तों कि किलर बोल रहा है कि मैं वैसे तो एक बहुत ही नॉर्मल इंसान हूँ और मैं जेमी को जानता भी नहीं था, उससे कभी मैं प्रीवियसली मिला भी नहीं, लेकिन कभी-कभी मेरे अंदर कोई एक मॉन्स्टर आ जाता है, एक जानवर जैसा, और वो मुझे कमांड करता है कि मुझे ऐसे लोगों को मारना चाहिए, मतलब सीरियल किलिंग्स करनी चाहिए, और मैं इसको कंट्रोल नहीं कर सकता इस ऑब्सेशन को। अब दोस्तों ये किलिंग्स इतनी रैंडम थी कि पुलिस को भी इसको पकड़ना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो रहा था, बहुत ही ज़्यादा। 14 मार्च 1992 को एक और शूटिंग हो जाती है और ये भी ठीक उसी तरह ही होता है जैसे दूर से कोई स्नाइपर शूट करता है, इसी तरह इस खूनी ने भी उस लड़के को शूट करके मार डाला था। लेकिन दोस्तों इस बार एक चीज़ अलग होती है, जिस जगह पे ये शूटिंग हुआ था, मतलब जो ज़मीन थी वो फेडरल ज़मीन थी, तो इस केस में अब एफबीआई भी शामिल हो जाती है। अब इस अननोन किलर को पकड़ने के लिए एक टास्क फोर्स का गठन किया जाता है। इस टास्क फोर्स में एफबीआई तो शामिल थे ही, ऊपर से तीन डिफरेंट काउंटीज के पुलिस थी और वहाँ पे जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन की जो फोर्स थी वो भी शामिल थी। क्योंकि ये सारे के सारे जो खून है, जो शूटिंग्स है, वो जंगल के आसपास रूरल रास्तों में हुए थे, जहाँ पे मतलब घर वगैरह कोई नहीं, एकदम सुनसान जगह पे ये सब हुए थे। पुलिस अपना काम तो अच्छी तरह से कर रही थी, लेकिन उसको पकड़ना तो दूर, पहचान भी नहीं पा रही थी। और इसी बीच 5 अप्रैल 1992 को एक और शूटिंग होती है और एक और लड़का मारा जाता है। तब कुल मिला के 5 लड़के मारे जा चुके हैं। अब इसको पकड़ने के लिए पुलिस क्या करती है, इसका एक साइकोलॉजिकल प्रोफाइल बनाती है। इस प्रोफाइल में जो बातें थी वो बातें ऐसी थी, मतलब उन्होंने ऐसा एज्यूम किया था कि जो शूटर होगा वो एक वाइट मेल होगा जो बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट है और जिन एरियाज़ में उसने ये क्राइम किया है उन सभी एरियाज़ के बारे में इसको पूरा नॉलेज है, लेकिन उसकी जो लाइफ है, उसकी जो सोशल लाइफ है वो अच्छी नहीं होगी, उसके लाइफ में कुछ ना कुछ बुरा हुआ होगा और उसको स्नाइपर के लिए जो प्रोफेशनल राइफल्स होती है, गन होती है, वो चलाना उसको एकदम अच्छी तरह से आता होगा। और इस साइकोलॉजिकल इवेल्युएशन में ये भी था कि जो किलर होगा वो जानवरों को भी मारता होगा और आर्सन करता होगा, यानी कि इधर उधर आग लगा देता होगा। अब पुलिस इसके पीछे बुरी तरह से पड़ी हुई थी, लेकिन ये फिर भी नहीं रुक रहा था। उसी साल जुलाई 21 को ये फिर से दो लोगों को मारने की कोशिश करता है, पर वो लोग इसको देख लेते हैं। इसके बाद ये घबरा कर वहां से भाग जाता है, पर उन लोगों ने इसकी गाड़ी देख ली थी जो एक रेड कलर की पिकअप ट्रक थी। अब दोस्तों जब पुलिस इसको पकड़ ही नहीं पा रही थी और ये शूटिंग के ऊपर शूटिंग करते जा रहा था, तब पुलिस ने फिर पब्लिक की मदद लेने की सोची और इसके लिए जो साइकोलॉजिकल प्रोफाइल पुलिस ने बनाया था वो उन्होंने पब्लिक कर दिया, आउट कर दिया, ताकि कोई भी किसी के पास भी अगर इसकी जानकारी हो इस तरह के आदमी की, वो पुलिस को बता सके, उनकी मदद कर सके। इसके बाद दोस्तों एक आदमी जिसका नाम था रिचर्ड फ्राई, उसका पुलिस को फोन आता है। वो बताता है कि उसका स्कूल में एक फ्रेंड था जिसका बिहेवियर एकदम ही शूटर के साइकोलॉजिकल प्रोफाइल से मिलता जुलता है। इस आदमी का नाम था दोस्तों thomas dillon. रिचर्ड ने बताया कि वो दोनों पहले दोस्त थे और वो लोग मिलकर ऐसा करते थे कि कहीं भी रुक गए रूरल एरियाज़ में और जो साइन बोर्ड वगैरह है उनको शूट करते थे, फिर जानवर वगैरह दिख गए तो उनको शूट कर देते थे, ऐसे ही मज़े मज़े में। वो लोग दूर से निशाना लगाए किसी की गाड़ी की कांच वगैरह भी तोड़ते थे। लेकिन बाद में उसे लगा कि thomas dillon जो है वो थोड़ा ज़्यादा ही वायलेंट और साइकोपैथ है, क्योंकि वो फैमिली के पेट्स को भी मारता था और वो कहीं भी आग लगा देता था, मतलब आर्सन करने की उसको बहुत ही बुरी आदत थी। रिचर्ड ने यह भी बताया कि जो थॉमस है वो serial killer से ऑब्सेस्ड है, स्पेशली टेड बंडी से। अब इसके बाद वो बताता है कि वो थॉमस से कई सालों तक नहीं मिला उसके बाद, लेकिन 1989 में यानी कि जिस साल ये किलिंग शुरू हुई उसी साल वो डिलन से एक आर्म्स फेयर में मिलता है और फिर दो दोस्त, इतने पुराने दोस्त मिलते हैं, तब वो लोग ऐसे ही गाड़ी में बैठ के कहीं पे निकल जाते हैं और ऐसे ही पर्सनल बातचीत करते हैं। और इन्हीं बातचीत में जो थॉमस है वो रिचर्ड को बहुत सारी बातें बता देता है। वो रिचर्ड को ऐसा बता देता है कि क्या तुम्हें कभी लगता है कि मैं कभी किसी को मार सकता हूँ, और ये भी बोलता है कि अगर तुमको किसी को मारना है और पुलिस से भी बचना है तो उसके लिए मेरे पास उपाय है। इस तरह की बातें वो करता है। रिचर्ड ने पुलिस को ये भी बोला कि जो थॉमस है उसके पास एक रेड कलर की पिकअप ट्रक है। अब ये एक बहुत ही बड़ा लीड मिल गया था पुलिस को और पहली बार पुलिस के पास एक ऐसा आदमी था जो कि कोई अननेम नहीं था, अननोन नहीं था, एक नोन आदमी था जिसको पुलिस पीछा वगैरह करके और सबूत जुटा सकती थी। इसीलिए पुलिस ने हैवी सर्वेलेंस लगा दिया thomas dillon के पीछे। पुलिस डिलन के ऑफिस भी गई ये पता करने कि जिन दिनों में ये सब खून हुए थे, शूटिंग्स हुए थे, उन दिनों में ये डिलन कहाँ पे था। तो पुलिस को ये मालूम चला कि जिन दिनों में ये शूटिंग्स हुए थे उन दिनों में इसका ऑफिस आइदर बंद था या फिर दो दिन ऐसे थे जिसमें इसने छुट्टी ली थी और उन्हीं दो दिनों में ही शूटिंग हुआ था। जब पुलिस इसको सर्वेलेंस कर रही थी यानी कि पीछा कर रही थी तो पुलिस ने यह भी नोटिस किया कि ये ऐसे ही सुनसान रास्तों में निकल जाता है और बिना किसी वजह से कहीं पे रुक के बंदूक निकाल के लोगों के पेट्स को गोली मार देता है या फिर साइन बोर्ड्स को गोली मारता है या फिर वो आग लगा देता है किसी बिल्डिंग में, किसी जगह में। अब इसकी इन सब हरकतों को देखकर पुलिस को इस पर पूरा शक हो गया। इसकी जो सर्वेलेंस है, निगरानी है, पुलिस ने और बढ़ा दी। यहाँ तक कि एरोप्लेन से, एक छोटे एरोप्लेन से भी इस पर निगरानी करना शुरू कर दिया। इस केस में पुलिस को सबूत तो मिले, लेकिन वो सभी के सभी सर्कमस्टेंशियल सबूत थे और फिजिकल एविडेंस उनको एक भी नहीं मिला था। अब बिना फिजिकल एविडेंस के एक स्ट्रॉन्ग केस नहीं बन सकता, तो अगर पुलिस उसको अरेस्ट कर भी लेती तो ये आराम से छूट सकता था। बहुत दिन निकल गया था, ये शूटिंग्स हो रही थी और पुलिस इसको नहीं पकड़ पा रही थी। और जो ohio के लोकल लोग हैं जो रूरल एरियाज़ में रहते हैं, वो लोग भी काफ़ी टेंशन में आ गए थे क्योंकि उनकी जो डे टू डे जो उनकी दिनचर्या है वो काफ़ी इफेक्ट हो रही थी। क्योंकि रिस्क भी बहुत है अगर आप खुले में काम कर रहे हैं और कोई अननोन जगह से दूर से आपको ऐसे शूट कर दे, आपकी जान चली जाए, तो ये एकदम प्रैक्टिकल बात नहीं थी। इसलिए लोग भी एकदम परेशान हो गए थे और इसी वजह से पुलिस भी काफ़ी प्रेशर में आ गई थी इसको पकड़ने के लिए। तब पुलिस ने एक चाल चली। वो चाल ऐसी थी कि पुलिस को पता था कि उनके पास फिजिकल एविडेंस नहीं है और अगर इसको सज़ा दिलवाना है तो इसको कन्फेस करना पड़ेगा, क्योंकि कन्फेशन ही इस केस में एक लास्ट रिजॉर्ट बन गया था। तब पुलिस ने ऐसी चाल खेली कि इसने एक इलीगल काम किया था, यानी कि इसके ऊपर एक केस था कि ये गन्स अपने पास नहीं रख सकता। अब पुलिस ने जो चाल चली वो ये थी कि पुलिस इसको अरेस्ट करेगी इलीगल आर्म्स पोसेशन के केस में, लेकिन इसको ये नहीं बताएगी कि उसको इस केस में गिरफ्तार किया गया है इलीगल आर्म्स पोसेशन के केस में। उसको पुलिस ये बताएगी कि उसको ये जो स्नाइपर शूटिंग्स हो रहे हैं Ohio के रूरल एरियाज में, उसके लिए गिरफ्तार किया गया और वो कन्फेस कर दे। अब इसी प्लान को आगे बढ़ाकर नवंबर फर्स्ट 1992 को पुलिस इसको गिरफ्तार कर लेती है इलीगल आर्म्स पोसेशन के लिए। जब दोस्तों पुलिस इसको गिरफ्तार करती है तब इसका मुंह एकदम खुला का खुला रह जाता है, क्योंकि इसको यकीन ही नहीं था कि पुलिस इस तक पहुंच सकती है। इसको गिरफ्तार करने के बाद पुलिस इसके घर की तलाशी लेती है, लेकिन ये इतना मतलब स्मार्ट आदमी है, कनिंग है कि इसके घर में पुलिस को कोई भी सबूत नहीं मिलता। इसने कोई भी फिजिकल एविडेंस छोड़ा ही नहीं था। जब पुलिस ने इसको कन्फ्रंट किया पुलिस स्टेशन में तो इसने सीधे मुंह उनसे बोल दिया कि मुझे मेरा वकील चाहिए, अब आप लोग उसी से बात करना। बहुत ही स्मार्ट था ये दोस्तों, बहुत ही स्मार्ट। अब बिना किसी फिजिकल एविडेंस के पुलिस को भी मालूम था कि वो डिलन को ज़्यादा देर लॉकअप में नहीं रख सकते। पुलिस को बहुत ही जल्दी कुछ करना पड़ेगा, नहीं तो ये आराम से छूट जाएगा, क्योंकि जो आर्म्स पोसेशन का केस है वो एक बहुत ही ज़्यादा माइनर केस है। लेकिन तभी पुलिस को एक और टिप मिलती है। वो टिप ऐसी होती है कि दो साल पहले जो डिलन है वो एक आर्म्स डीलर को एक बहुत बड़ी राइफल बेचता है, एक स्नाइपर राइफल। और ये दोस्तों ये वही राइफल होती है जिससे डिलन ने ये सारे शूटिंग्स किए थे। जब पुलिस को वो राइफल हाथ लग जाती है तो वो फिर बैलिस्टिक टेस्ट करते हैं, यानी कि जो गोली चलती है तो बैरल से चलती है तो कुछ निशान उसमें बन जाते हैं गोली में, तो उन्हीं निशान को मतलब चेक करके ये पता लगा जा सकता है कि जो खून हुए जिस गोली से वो इसी बंदूक से चले है कि नहीं। और पुलिस ने जब ये किया तो अंत में जाके इतने सालों बाद 1989 से 92 हो गया, अब जाके उनको एक फिजिकल स्ट्रॉन्ग फिजिकल एविडेंस मिलता है। अब इस सबूत के साथ पुलिस ने इसको फिर से कन्फ्रंट किया और कहा कि अगर कोर्ट में ये साबित हो गया कि तुमने ही सारे शूटिंग्स किए हैं तो तुम्हें डेथ पेनल्टी मिलना एकदम पक्का है। अब डेथ पेनल्टी का नाम सुन के इसके एकदम होश उड़ गए। वो घबरा गया और फिर कहा कि वो सिर्फ एक ही शर्त में कॉन्फेस करेगा और वो ये है कि उसको डेथ पेनल्टी ना दिया जाए। पुलिस भी इस बात को मान गई कि ठीक है, ये कन्फेस ही कर दे, इसको लाइफ टाइम सेंटेंस तो इसको होगा ही, लेकिन जितने भी लोगों को इसने खून किया उनके परिवार वालों को एक शांति मिलेगी अगर ये कन्फेस कर दे तो। अब इसके बाद 12 जुलाई 1993 को कोर्ट में ये गिल्टी साबित हो जाता है और कोर्ट इसको 5 कंसेक्यूटिव 30 इयर्स की सज़ा देती है, यानी कि एक ख़त्म होगा तो दूसरा शुरू होगा, यानी कि ये कभी जेल से बाहर नहीं आ सकता और इसको कोई परोल की फैसिलिटी भी नहीं दी जाती है। जब इसकी हियरिंग हो जाती है दोस्तों और इसको पुलिस वाले कोर्ट से लेके जा रहे होते हैं, तब ये हंसता रहता है, मतलब स्मर्क करता रहता है, और इसका मतलब यही है कि उसको अपने क्राइम्स का कोई भी पछतावा नहीं है। 21 अक्टूबर 2011 को ये जो thomas dillon है उसकी जेल के प्रिजन के हॉस्पिटल में ही कैंसर से मौत हो जाती है। तो दोस्तों यही कहानी थी इस खूंखार Sniper Killer Thomas Dillon की। होप करता हूँ ये कहानी आपको अच्छी लगी होगी दोस्तों, और अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और आगे बने रहिए ऐसी और कहानियों के लिए। Thank you so much.